kamal nath BJP में शामिल हो रहे हैं। उनके बेटे जो है नकुल, nakul nath ने अपनी जो बायो है उससे Congress हटा दिया है और जिस तरह से पिछले कुछ दिनों से चल रही थी उससे लगता है कि नकुल जो है अब भाजपा में शामिल हो जाएंगे और उनको एक अच्छे पद या फिर जो पार्लियामेंट में घुसने का तरीका मिल जाएगा। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Kuch Baate Waate में स्वागत है। दोस्तों दोस्तों एक मेरा सवाल है और वो सवाल ये है कि BJP कहीं Congress तो नहीं बन गई है? क्योंकि जिस तरह से Congress के नेता Bhartiya Janta Party में आते जा रहे हैं उससे कहीं ना कहीं ऐसा तो नहीं लगता कि भाजपा अपनी आइडियोलॉजी से कहीं ना कहीं समझौता तो नहीं कर रही है? ये सवाल एकदम सही सवाल है और एकदम वाजिब सवाल है दोस्तों, क्योंकि अगर आप देखिए तो बहुत सारे राज्यों में जो लोग Congress में हुआ करते थे वो अब आके भाजपा में आके ऊंचे ऊंचे पदों पे पहुंच गए हैं। उदाहरण के लिए आप, आ, आप असम का ले लीजिए। असम के जो अभी जो चीफ मिनिस्टर हैं himanta biswa sharma, वो Congress में हुआ करते थे और आपको पता ही है कि फेमस कहानी राहुल गांधी और बिस्कुट वाली और हेमंत स-, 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 शर्मा जी वाली आपको सबको याद है, है ना? तो इसी तरह से आप अभी रिसेंट का आप ले लीजिए अशोक चव्हाण, है ना? अशोक चव्हाण का नाम जो था BJP ने लंबे समय तक, लंबे समय तक आदर्श घोटाले से जोड़ कर रखा हुआ था, लेकिन कुछ समय पहले, अभी क्या तीन चार दिन पहले ही वो भी भाजपा में आ गए हैं। ठीक है, उसी तरह से आप और भी ले लीजिए, ज्योतिरादित्य सिंधिया ले लीजिए, यूपी में जितिन प्रसाद ले लीजिए, milind deora BJP में शामिल नहीं हुए लेकिन एक तरह से कहा, कहा जाए तो वो BJP में ही शामिल हुए हैं। ठीक है, इस तरह से बहुत सारे लंबे लंबे फहरिस्त है Congress के नेताओं की और कहीं ना कहीं लगता है कि भाजपा अपने आइडियोलॉजी के साथ कॉम्प्रोमाइज तो नहीं कर रही है, या तो कर रही है तो मतलब मुझे लगता है कि शायद कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज कर रही है। लेकिन ये तो एक आइडियल भाजपा के सपोर्टर का व्यू हो सकता है या फिर आइडियल भाजपा का व्यू हो सकता है कि हाँ हम भाई जो है भाजपा Congress वाले या फिर अपोजिट जितनी भी दूसरी पार्टियां हैं उनके नेताओं को हम भाजपा में नहीं शामिल करेंगे क्योंकि उनकी आइडियोलॉजी और हमारी आइडियोलॉजी, भाजपा की आइडियोलॉजी मिलती जुलती नहीं है। उनकी आइडियोलॉजी, Congress की ideology Muslim appeasement, Christian appeasement, minority appeasement पे चलती है। हम यहाँ पे इक्वालिटी फॉर ऑल की आइडियोलॉजी लेके चलते हैं। लेकिन दोस्तों ये आइडियल कंडीशन है, मेरा यहाँ पे है कि भाई BJP कहीं ना कहीं प्रैक्टिकल होके सोच रही है। BJP को ये बात समझ में आ गई है कि BJP को अगर अपना एजेंडा चलाना है तो उसे सत्ता में रहना जरूरी है। अगर वो सत्ता से बाहर है, एकदम आइडियल है, तो क्या कर सकते हैं, वो सत्ता से बाहर ही रहेंगे। और उन BJP ने ये बात समझ ली है, खासकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में, अमित शाह के नेतृत्व में ये बात उन्होंने समझ लिया कि सत्ता में रहना जरूरी है। अगर सत्ता में हैं तो जो वो चाहते हैं वो कर सकते हैं, जो उनकी आइडियोलॉजी है उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। लेकिन अगर वो आइडियल आइडियोलॉजी लेके चले, ठीक है, एकदम आदर्श दूसरे पार्टियों के लिए बनना चाहें, तो वो जो उनकी आइडियोलॉजी है, जो उनका एजेंडा है, जो वो चाहते हैं भारत को जिस तरह से जिस तरफ लेके जाना चाहते हैं, वो कभी नहीं कर सकते हैं। तो मुझे लगता है दोस्तों कि काफ़ी हद तक बात जो लोग कहते हैं कि हाँ भाई भाजपा के पास एक वॉशिंग मशीन है, उसमें धुल के करप्ट नेता वापस आ जाते हैं, करप्ट नेता एकदम साफ सुथरे हो जाते हैं, वो कहीं ना कहीं भाजपा पे चिपकती तो ज़रूर है, लेकिन भाजपा एक एक प्रैक्टिकल चीज़ों को लेकर समझ चल रही है। और इसीलिए आप देख रहे हैं कि काफ़ी सारे Congress के नेता जिनके पास जिनका कुछ आधार है, जिनको वोट मिलते हैं, जिनके किसी न किसी एरिया में उनकी पकड़ है, और भाजपा एक एक करके उस पकड़ को अपने तरफ लेके आ रही है, क्योंकि अगर वो पकड़ आती जाएगी तो उसको फायदा होगा, वो सरकार में बनी रहेगी, अपनी जो भारत भारत को जिस तरफ लेके जाना चाहते हैं वो उस तरफ लेके जा पाएगी। दोस्तों मेरा तो यही व्यू है, यही मेरे एनालिसिस है भारत Bharatiya Janta Party का जो आ, जिस तरह से वो काम कर रही है अभी। अगर आप इससे सहमत हैं तो कृपया वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और अपना भी व्यू पॉइंट दें। दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।